हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग अपने जीवन में काफ़ी कुछ अच्छा कर रहे होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे। वेल uh, well, आज का जो वीडियो है मेनली एसोसिएटेड है for the college going students and somewhat school going students जो कि इलेवन ट्वेल्थ में हैं उन लोगों के लिए है। यूजुअली uh, देखो क्या होता है ना कि gadgets का यूज़ करने का uh, शौक चस्का हर किसी को होता है, ठीक है। Gadgets जैसे लाइक आपका मोबाइल हो गया, स्मार्ट वॉचेस हो गया, टैबलेट्स हो गया, अच्छी क्वालिटी की टीवीज़ हो गया, uh, ये सब हर कोई ओन करना चाहता है। स्पेशली जो यंग जनरेशन है जो कि कॉलेज में है वो इसे ओन करना चाहती है। लेकिन ऑब्वियसली क्योंकि कॉलेज में पढ़ रहे हैं, पैसे घर वालों की तरफ से आ रहे हैं जो कि लिमिटेड हैं, ज़्यादातर केसेस में यही बता रहा हूँ, 99% ऑफ the case यही है। लेकिन कुछ चुनिंदा होते हैं जो कि जिनको जो अच्छे gadgets हैं वो कॉलेज लाइफ टाइम में मिल जाते हैं, तो मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। तो बात यहाँ हो रही है 99% of the college going students की gadgets अच्छी यूज़ करना चाहते हैं, लेकिन वो जो है खरीद नहीं पा रहे हैं obviously because of the lack of the money, ठीक है। तो ये वाला फेज़ भी मैंने फेस किया हुआ है, सो इसको आप जो है थोड़ा फ्यूचर प्रेडिक्शन की जैसे ले सकते हैं, ठीक है। अभी आप पढ़िए लिखिए, जो भी जॉब करना है कीजिए, that's up to you, business करना है that's up to you, ठीक है। Because ये वाला फेस uh, मैंने भी देखा हुआ है, उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो अभी कोई ज़्यादा gadgets में घुसने की ज़रूरत नहीं है, मिल रहा है तो अच्छी बात है, अगर काम चलाऊ मिल रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मैंने खुद ने जो है दोस्तों कॉलेज से जॉब तक का सफ़र जो है मात्र साढ़े उन्नीस हज़ार वाले लैपटॉप में जो है तय किया है, जिसमें मैं सिर्फ टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस करता था और गूगल क्रोम और यूट्यूब सेवन ट्वेंटी पी में चलाता था, because ten eighty P में जो था वो अटकता था। आ, लेकिन अब उसके बाद की कहानी आप लोग मुझसे सुनिए, ठीक है। और कॉलेज में हो तो आपको ये लग रहा होगा कि भाई इतने सारे लोग हैं, क्या होगा, सबकी जॉब लगेगी कि नहीं, कि सेटल होगा कि नहीं। सेम क्वेश्चन मेरे टाइम पे भी था कॉलेज लाइफ टाइम में। And let me tell you one thing friends, कोई भी अनएम्प्लॉयड नहीं है, सब हर कोई कुछ ना कुछ कर रहा है। The world is too big, आप खाली हाथ बिल्कुल नहीं बैठोगे, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ होना है। भले ही आप इंजीनियरिंग के कोई रद्दड़ से रद्दड़ कॉलेज में भी हो, कोई भी रद्दड़ से कॉलेज में भी हो, हर कोई आज की डेट में कुछ ना कुछ कर रहा है। और वो पूछते हैं ना कि आप कॉलेज लाइफ के पाँच छः साल बाद आप खुद को कहाँ देखते हैं, तो दोस्तों वो सही पूछते हैं, पाँच साल बाद वाकई में कोई ना कोई कुछ ना कुछ कर रहा होता है, तो उसकी चिंता आप बिल्कुल मत लें। अब बात आती है दोस्तों gadgets अच्छे कब खरीदने हैं, तो मेरे हिसाब से सबसे अच्छा टाइम है दोस्तों as soon as you land into a particular job, ठीक है। पहली जॉब आपकी कोई भी हो सकती है, आ, मेरी आ, पहली है और अभी तक वही है, ठीक है। <laughs> इससे पहले मैंने कोई जॉब नहीं की, तो मोस्ट ऑफ the people के साथ में भी यही होगा। तो पहली जॉब होगी तो उसमें क्या होता है, देखो आ, इंडिया में क्या होता है, हम लोग बचपन से ऐसे प्रेशर में रहते हैं, ऐसे एनवायरनमेंट में रहते हैं जहाँ पे हमें अपनी खुशियों को बाजू में रख के किसी और की या फिर अपने सभी संबंधियों की खुशियों को जो है उस पर ज़्यादा हम लोग फोकस करते हैं। तो ज़्यादातर लोगों को मैंने देखा है कि फर्स्ट सैलरी आई है, ठीक है, फर्स्ट सैलरी है अपने पेरेंट्स पे, अपने भाइयों बहनों पे स्पेंड कीजिए, नो डाउट एट ऑल आप उन पे कीजिए, that's your personal matter. But after that make sure कि आप एटलीस्ट एक साल तक, ठीक है, जो भी कुछ आपकी कमाई हो रही है ना, देखो क्या होता है ना, आजकल मार्केट में इन्फ्लुएंस इतने ज़्यादा हैं जो कि आपको बोलेंगे कि भाई जैसी नौकरी लग गए वैसी एसआईपी करो, वैसी ही मार्केट में इन्वेस्ट करो। बिल्कुल नहीं, आपको ये नहीं करना है दोस्तों। आपको एक साल की सैलरी में अच्छे अच्छे gadgets का यूज़ करना है। And believe me guys, this is the peak time, this is the creamiest time. And वो होता है ना कि सदियों में एक बार वैसा ग्रहण आता है, वैसे टाइम आपका ये ज़िंदगी का है जहाँ पे आप घर से दूर हैं, ठीक है, मोस्ट ऑफ the people घर से दूरी जॉब करते हैं, पास में मिलती है तो बात की बात है, मुझे वो एक्सपीरियंस नहीं है क्योंकि मैं घर से दूर हूँ, ठीक है। घर से आप दूर हैं, अकेले हैं, दोस्तों के साथ हैं, एंजॉय कर रहे हैं, जो भी कुछ आपको करना है, कोई रोक टोक करने वाला कुछ नहीं है, ठीक है, मेंटल पीस है विथ मनी, ठीक है। याद रखिए शांति हर कहीं है, लेकिन यहाँ पे आपको शांति के साथ में पैसे भी मिल रहे हैं। जॉब के स्ट्रेस की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, वो हर जॉब में स्ट्रेस आपका होता ही होता है, that is totally irrelevant, ठीक है। तो यहाँ पे एक साल दो साल आपको जो है दोस्तों पैसे इन्वेस्ट करने हैं आपके किसमें इन्वेस्ट में, उस हिसाब से नहीं बोल रहा कि सोना खरीदो ये खरीदो, नहीं, पैसे आपको थोड़े बहुत बचाने हैं ताकि एक अच्छा सा gadgets आप खरीद सकें। मोबाइल है, एक अच्छा वाला मोबाइल लीजिए, ठीक है। देखिए मैं आपको एक सिद्धांत बताता हूँ यहाँ पे, पर्सनल चॉइस किसी की भी हो सकती है, ठीक है, लेकिन एटलीस्ट कोशिश कीजिए कि एवरेज प्राइस से थोड़ा आप ज़्यादा वाले प्राइस पे जो है फोकस करें। फॉर एग्जाम्पल मोबाइल की अगर बात करें तो मार्केट में एवरेज अगर आप लोग मोबाइल देखें तो लगभग बीस पच्चीस हज़ार रुपए से लेके आपको एक लाख बीस हज़ार तक मिलेगा, ठीक है। तो एवरेज प्राइस पॉइंट लगभग आपकी कितनी निकल के आती है, सत्तर से अस्सी लगभग की इतनी की निकल के आती है, ठीक है। तो आप उस हिसाब से थोड़ा बहुत अपने यूज़ के हिसाब से, अपनी पसंद के हिसाब से, हो सकता है कुछ लोगों को मोबाइल अच्छा पसंद ना हो, ठीक है, मोबाइल अच्छा यूज़ करना पसंद ना हो तो दैट्स अ डिफरेंट थिंग, लेकिन आपको कोई दूसरा गैजेट यूज़ करना अच्छा लगता हो तो उसमें आप इन्वेस्ट कीजिए। फॉर एग्जाम्पल किसी को कैमरा पसंद है तो कैमरा लो, कैमरा के लिए पैसे सेव करो, ईएमआई पे मत लो। Let me tell you one thing friends कि as soon as you land into job there are lot of attractions like credit card वाले आ जाएंगे आपके पास में, हो सकता है कि आप जो कंपनी ज्वाइन करें वही आपको एक थमा दे। क्रेडिट कार्ड पे gadgets नहीं लेना है दोस्त, स्पेशली स्टार्टिंग की मैं बात कर रहा हूं, नहीं लेना है, पैसा सेव करना है। फॉर एग्जाम्पल कोई चीज़ है दो लाख की आ रही है तो भाई सेव करो, ठीक है, भले सात आठ महीने लग जाए, try to save, try to have a control on yourself, ठीक है। तो कैश में आप वो चीज़ लें, कोशिश करो gadgets को as soon as less as possible कि ईएमआई पे आप लोग उसको रखें, ठीक है। फिर ज़्यादा से ज़्यादा वैरायटी के gadgets जो है दोस्तों थोड़ा एक्सपीरियंस करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। एक्सपीरियंस कहाँ पे कीजिए, उनके शोरूम आप लोग चले जाइए, किसी दोस्त के पास है तो वहाँ पे जाके आप लोग जो है एक्सपीरियंस कर सकते हैं उस चीज़ को। याद रखिए दोस्तों, यहाँ पे ठीक है, आप लोग सोच रहे होंगे ना कि भाई पैसे बचा लेते हैं, पैसे बचा लेते हैं, कुछ नहीं करोगे, ठीक है, कुछ नहीं होगा। ज़्यादा से ज़्यादा पैसे जो बचा पाओगे, ठीक है, वो उतने ज़्यादा अमाउंट में भी नहीं होंगे, स्पेशली अगर मैं आज के टाइम की बात कर रहा हूँ तो। अगर आपने आज से पाँच छः साल पहले सेव किए होते तो that would have turn into lot more money, लेकिन अब ऐसा नहीं है। तो एटलीस्ट जॉब के शुरुआत के एक दो साल जो है आप अच्छे अच्छे gadgets पे उसको स्पेंड करें। Uh, मैं gadgets पे इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों क्योंकि मुझे उस पर स्पेंड करना पसंद है। uh, कपड़ों पे मैं बहुत कम uh, जो है यहाँ पे फोकस करता हूँ। आप हो सकते हैं कि कपड़ों पे ज़्यादा फोकस करते हो, लेकिन कपड़े as compare to the gadgets are lot more cheap. और एक और चीज़, जैसे कि थोड़ा डाउनलोडिंग पे फोकस करो यार। देखो ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स हर जगह पे हैं and most of them are useless, कुछ ही कंटेंट होते हैं जिस जो कि उसमें यूजफुल होते हैं, लेकिन जो स्ट्रीम चलती है फॉर एग्जाम्पल अमेजॉन, नेटफ्लिक्स, इन सब पे जो स्ट्रीम आप लोग चलाते हो ना, वो स्ट्रीम उतने हाई क्वालिटी की नहीं होती है। But as compare to it अगर आप उस चीज़ को डाउनलोड करते हैं कहीं से तो वो आपको बहुत ही अच्छे प्रिंट में मिलेगी। तो अगर आप लोग चाहते हैं एक अच्छे प्रिंट को डाउनलोड करना, उस चीज़ को एंजॉय करना, तो मेक श्योर कि आप जो है दोस्तों एक अच्छा खासा मीडिया कंज्यूमिंग डिवाइस लें। वो आपका मोबाइल भी हो सकता है, लेकिन मेरी राय माने तो एक अच्छा ओलेड पैनल अगर आप लोगों के पास में है, ओलेड टीवी एलजी का ले लो या फिर सोनी का ले लो, so I think that will be a perfect thing, because आप उसमें अच्छे से अच्छी क्वालिटी डाउनलोड करके उसमें जो है वाया पेन ड्राइव आप लोग वहाँ पे उसको देख सकते हैं। तो ये था दोस्तों मेरा अभी तक का एक्सपीरियंस, जो कि अभी एकदम पीक टाइम है। So as soon as you land into the job job थोड़े बहुत घर वालों का जो भी सेवा वेवा करना है that is different thing. लेकिन हाँ, सेविंग ऐसे तुरंत नहीं करनी कि भाई तुरंत सेव कर रहे हैं, मसीहा नहीं बनना है यार कोई। यहाँ पे इस चीज़ को बिल्कुल हल्का करके चलो, ठीक है। अपना जो वज़न है आप लोग इस चीज़ को हल्का करके चलिए और कुछ साल जो है अपने लिए बिल्कुल यहाँ पे निकालिए, because this time will never come, ठीक है। कॉलेज में थे, स्कूल में थे, पैसे नहीं थे, ठीक है, जॉब करना है, बहुत सारी चीज़ें चलती रहती हैं, लेकिन अब जॉब में है तो जॉब प्रेशर अलग चीज़ है। उसके अलावा जो टाइम आपके पास बच रहा है ना, उसको बिल्कुल अच्छे से अच्छे gadgets में जो है स्पेंड कीजिए। और हाँ, यहाँ पे कुछ भी मैं कहूँगा कि प्रपोर्शनल नहीं है। जो बोलते हैं ना कि ये चीज़ मुझे सस्ते में मिल गई भाई, तुझे तो ये चीज़ महंगे में मिली, तो यार फ़र्क है, ठीक है, सेम चीज़ में फ़र्क है। फॉर एग्जाम्पल हर चीज़ का पैसा होता है। अगर आज एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा एक लाख बीस हज़ार का है, to fifty six G B में वेरिएंट की बात कर रहा हूँ, मैं ऑब्वियसली जानता हूँ दो साल बाद वही फ़ोन जो है अस्सी हज़ार तक आ जाएगा, लेकिन समय है, वैल्यू है दोस्तों इस समय की, ठीक है। और इस एक्सपीरियंस को लेके मैं आपको एक बात बताता हूँ। मेरे साथ में एक सर थे, माथुर सर, उनके पास पूरे कह लीजिए सौराष्ट्र में he was the one among the first कि जिनके पास वो कंप्यूटर था, ठीक है। रेलवेज के पास भी उस टाइम पे कंप्यूटर नहीं था, that is what he used to tell me, लेकिन उनके पास वो कंप्यूटर था जो कि उन्होंने ई एम आई पे लिया था। I think that was somewhere in ninety five some era, ठीक है। तो इससे होता क्या है, आप एक बात को समझिए, क्यों संतुष्टि ज़रूरी है। सो, उन्होंने कंप्यूटर उस टाइम से यूज़ किया है जिस टाइम पे वो रेलवे के पास नहीं था, एंड वो बोलते हैं कि उस चीज़ की वैल्यू तब है जब वो आपको सही समय पे मिल जाए। आप अगर छोटे बच्चों को खिलौना दे रहे हैं, बोल रहे हैं कि कार अभी मत ले, छोटे खिलौने वाली बड़ी हो जाएगा, तुझे बड़ा हो जाएगा, मैं तुझे पंद्रह साल बाद बड़ी कार दूंगा, तो वो वैल्यू उसके लिए उस वक्त नहीं है दोस्तों, जो कि उस वक्त आपकी वो खुशी मैटर करती है उस चीज़ से एसोसिएट होना। तो अगर आप कोई भी स्मार्टफोन हो गया, कोई भी गैजेट हो गया, आपको जो पसंद है आप लेना चाहते हैं, और अगर आप सही टाइम पे उसे ले रहे हैं तो उसकी वैल्यू तब है। भले ही आपके पास आगे चल के पैसे आ जाएं, ठीक है, लेकिन उस वक्त जो है वो आपकी उम्र नहीं बचेगी और जो एक्साइटमेंट है वो जो है आपका नहीं बचेगा। And you should always maintain your excitement. आपका क्या मानना है इस बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइए। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में।